अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी सुगम भारती सातवीं कक्षा पहली इकाई का पाठ वाचन मेला पढ़ेंगे। वाचन मेले में लोग विविध प्रकार की ज्ञानवर्धक पुस्तकें पढ़ने जाते हैं। इस मेले में तरह तरह की दुकानें सजी होती है। इन किताबों की दुकानों में बच्चों के मनोरंजन की किताबें होती है। बच्चे अपनी पसंद की किताबें खरीद कर अपने इल्म में इजाफा कर सकते हैं। प्यारे बच्चों, यह एक वाचन मेले का दृश्य यानी मंजर है। इस मेले में बहुत सी पुस्तक दिखाई दे रही है। यह मेला एक बड़े खुले मैदान में लगा है। मेले में बहुत से स्त्री पुरुष और बच्चे दिखाई दे रहे हैं। मेले में स्कूली गणवेश यानी यूनिफॉर्म में कुछ छात्र छात्राएं तलबा व तालिबात दिखाई दे रहे हैं, जो एक सुंदर खूबसूरत पालकी में कुछ पुस्तकें यानी किताबें रखकर किताबों की शोभा यात्रा निकाल रहे हैं। इस पालकी में पुस्तकों को रखकर ले जाया जा रहा है। आगे एक छात्रा यानी तालिबा हाथ में सूचना फलक नोटिस बोर्ड लेकर चल रही है, जिस पर लिखा है ग्रंथ दिंडी। प्यारे बच्चों, ग्रंथ का मतलब होता है किताबें। ग्रंथ खासकर धार्मिक यानी मजहबी किताबों के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन यहाँ पर किताबों आम किताब के लिए भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरी तालिबा के हाथ में एक और सूचना फलक है, जिस पर लिखा है पुस्तक से पाए ज्ञान जाने भाषाएं विज्ञान, जिसका मतलब होता है किताबों से इल्म हासिल कीजिए और ज़बानें और साइंस की मालूमात हासिल कीजिए। प्यारे बच्चों, इन्हीं बच्चों के नज़दीक एक और घोषवाक्य लिखा हुआ है, पुस्तकें हैं हम सब की साथी, प्रज्वलित प्रज्वलित करे ज्ञान की बाती।
इस तरह मेले में तरह तरह की किताबें दिखाई दे रही है। विषय अनुसार यानी सब्जेक्ट के लिहाज से अलग अलग विभाग यानी हिस्से बने हैं। जैसे यहाँ देखिए किशोर साहित्य, इसे नौजवानों का अदब भी कहा जाता है। ये वो किताबें होती है जो पंद्रह साल उम्र के ऊपर के बच्चों के लिए होती है। इस उम्र के बच्चों के लिए ये किताबें लिखी जाती है। यहाँ देखिए, बच्चे बहुत ही दिलचस्पी के साथ अलग अलग किताबें ढूंढकर पढ़ रहे हैं। इस तरह, इस तरफ़ देखिए, बाल साहित्य रखा है। इसे बच्चों का अदब भी कह सकते हैं। इसमें बच्चों के लिए कहानियाँ, मैगजीन और नज़्मों की किताबें होती है, जिसको पढ़कर बच्चे बहुत ही खुश होते हैं। इस बाल बाल साहित्य में ई बुक्स और ऑडियो बुक्स भी रखी गई है। प्यारे बच्चों, ई बुक्स का फुल फॉर्म है इलेक्ट्रॉनिक बुक। इसमें कागज़ का इस्तेमाल नहीं किया जाता। ये एक डिजिटल फाइल होती है जो हम लैपटॉप, कंप्यूटर या मोबाइल पर ऑनलाइन पढ़ सकते हैं। ऑडियो बुक्स को आप कहीं भी सुन सकते हैं। यह एक तरह की रिकॉर्डिंग वॉइस होती है। इधर देखिए, यहाँ विज्ञान कथा साइंसी किताबों का विभाग है। विज्ञान कथा साइंस से मुनासिबत रखती है, यानी इन किताबों में साइंसी मालूमात होती है। यहाँ देखिए, एक छोटा लड़का एक लड़की से बाल साहित्य के बारे में कुछ पूछ रहा है। इसी तरह पीछे बहुत सारे स्त्री पुरुष खड़े हैं, जहाँ शायद उनकी उम्र के लिहाज से किताबें रखी है। तो प्यारे बच्चों, आया ना मज़ा वाचन मेले में? वाचन मेला देखकर आप जहाँ भी जब भी वाचन मेला लगे, अपने घर के बड़ों के साथ यानी अपने वालिदैन या दोस्तों या सहेलियों के साथ ज़रूर वाचन मेला जाइए और मुख्तलिफ़ किताबें पढ़िए और अपनी मालूमात में इजाफ़ा कीजिए।